वेलकम स्टूडेंट्स कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों क्या कर रहे थे अच्छे से इंजोई कर रहे हो घर पर हैंड वोश कर रहे हो stay home stay safe हमने last classes में अपने मारे में क्या किया था हमने red color की recognition की थी हमने standing line से की थी standing मतलब खड़े होने की position है ना अब हम क्या करेंगे sleeping line करेंगे sleeping line क्या होती है sleep मतलब ममा कहती है ना सो जाओ रात को sleeping sleep नीन ही लेना ना नीन लेना अपनी उसके लिए हमें बैट पर लेटना पड़ता है वो जो position होती है sleeping position कहते है यह हमारी क्या है standing line this is a standing line हमें standing line पर क्या करना है balloon dabbing करनी है balloon मतलब balloon पता है ना यह balloon घर पर कोई भी छोटा balloon हो इतना size लेना कि बच्चे के पान में हाथ में पूरा आ जाए ठीक है इस तरीके से हम balloon लेंगे और अपनी sleeping line यह क्या है हमारी sleeping line है ना इस sleeping line पर क्या करेंगे dab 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 कर देंगे किस color से करेंगे हमारा कौन सा color चल रहा है red color चल रहा है है ना red color का हमारा topic चल रहा है तो हमारी activity क्या है balloon dabbing on sleeping line तो हम क्या करेंगे इस balloon को थोड़ा से watercolor में red color में dip करेंगे और उसके बाद यहां पर ऐसे dab करते जाएंगे ठीक है इसे क्या बोलते हैं हम balloon dabbing इस तरीके से बच्चों को सिखाएंगे dab dab करना और वह बड़े ही enjoy लेकर इस activity को perform करेंगे इस तरीके से ठीक है यह क्या है हमारी balloon dabbing on sleeping line ठीक है यह हमारी day 3 की activity थी क्या थी balloon dabbing on sleeping line अब इसको घर पर करना और enjoy करना ठीक है बच्चा take care bye bye